हार्दी कभी नंदन व्यूवर्स आपके अपने चैनल स्टॉक स्पार्क ट्रेडर्स में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 197 कम्यूनिकेशन्स लिमिटेड यानी पेटियम स्टॉक के बारे में जिसमें आज हमें अचानक से 6% तक की तेजी आती देखने को मिली वो भी एक बड़िया वॉल्यूम के साथ जो कि इस स्टॉक के लिए बहुत बड़ी बात है तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे स्टॉक में आई इतनी बड़ी तेजी के पीछे का रीजन क्या है अब आगे क्या रहेंगे इस स्टॉक के सपोर्ट और रिजिस्टेंस लेवल्स इन्वेस्टर्स इस स्टॉक में अब क्या करें और जो इन्वेस्टर्स फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं या अपने बाइंग प्राइस को average करने की सोच रहे हैं वो क्या कर सकते हैं तो वीडियो को एन तक जरूर देखें और ऐसी और informational वीडियो के लिए चैनल को subscribe करना ना भूलें जैसे कि हमें ये stock 801 रूपीज के price पर 6% की तेजी में closing देता हुआ नजर आया कई दिनों से इस stock में तेजी लौटती देखने को मिल रही है क्योंकि इसका last 5 days chart देखें तो stock last 5 days में 12% का up move और last 1 month में 24% का एक positive move दिखाता नजर आया है और आज एक ही दिन में इतने बड़े jump को हम इस share के लिए बहुत बढ़ी आमान कर चल सकते हैं stock अपने 52 weeks हाए यानि 1955 रुपीज के लेवल से गिरना शुरू हुआ और हमें stock में 510 रुपीज का लोग बनता देखने को मिल गया जिसके चलते investors बहुत जादा परिशान हो चुके थे लेकिन अब कई दिनों से एक recovery stock में आती देखने को मिल रही है चलिए अब जान लेते हैं इस तेजी के पीछे की बजा गया है जैसे कि हम सब जानते हैं कमपनी अपने quarter one results 5 August को पेश करने वाली है और उसी को लेकर बड़ी brokerage companies ने इस company की growth को देखते हुए quarter one results को लेकर अपनी राय बताई और targets अपडेट किये हैं जो कि बहुत ही जादा positive है साथ ही इस report में लिखा है brokerages believe that company will report improved numbers in the June quarter of financial year 2022 and 2023 और Yes Securities ने अनुमान लगाया कि company का revenue जो है वो year on year basis पर 100% की growth दिखाता नज़र आएगा और वहीं Goldman Sachs ने बताया कि revenue 90% बढ़ने के chance है जिसके चलते 1,050 रुपीज का target इस brokerage की तरफ से आता दिखा साथ ही Axis Capital ने भी 940 रुपीज का target पेटियम स्टॉक के लिए अभी से दे दिया है हम आपको बताना चाहेंगे कि आप हमारा free WhatsApp ग्रूप या टेलिग्राम चैनल जोइन कर सकते हैं जिसमें daily free cash equity calls मिलती हैं जो की हमारी research टीम द्वारा provide की जाती हैं और इनका link description box में given है इनकी brokerage companies के positive outlook को देखते हुए investors ने quarter one result से पहले aggressive buying करनी शुरू कर दी जिसके चलते आज ये report सामने आते ही अचानक से बहुत बड़ा move stock price में आ गया आज का volume देखें तो 71 lakh का volume इस stock में हुआ जिसमें से delivery percentage 20% है जो की बड़िया है और long term investors को ये stock बहुत सस्ते price में मिल रहा है जिसका benefit लिया जा रहा है आज brokerage की तरफ से ये report आते ही investors ने aggressive buying करी और एक बड़िया jump stock price में हमें आ जाता देखने को मिला अगर हमें और भी तेजी देखने को मिलती है तो ये stock हमें 818 रूपीज के level पर resistance वेस करता नजर आ सकता है और 852 रूपीज का level एक strong resistance level की तरह काम करता नजर आएगा अभी के लिए हम 785 रूपीज का level पहला support level मान कर चल सकते हैं और अगर जादा गिरावट देखने को मिलती है तो 750 रूपीज का level strong support की तरह काम कर सकता है पर हमें उमीद है stock इस level से नीचे जाता नजर नहीं आएगा बात करें investors की और जो investors fresh investment करने की या अपने buying price को average करने की सोच रहे हैं उनकी तो investors अभी stock को long term के लिए बिल्कुल होड कर सकते हैं क्योंकि long term business model इस company का बहुत strong है और जैसे की stock बहुत सस्ते price में मिल रहा है तो हमें एक बड़िया rally stock में आने वाले समय में देखने को मिल सकती है short term investors इस stock में अभी trading purpose के लिए enter बिल्कुल न करें क्योंकि quarter one results में आया हलका सा decline इस stock में बड़ी गिरावट ला सकता है और एक consolidation इस stock में अभी देखने को मिल सकती है इसलिए aggressive buying अभी बिल्कुल न करें और जो investors इससे बहुत उपर के price पर buy कर चुके हैं वो अपनी fresh investment amount को parts में divide करके इस stock में dips में बाइन करें अगर आप share market में नए हैं तो आप अपना DMAT account angel one के साथ open कर सकते हैं जहांपर account opening and delivery charges बिल्कुल free हैं और intraday के सिरफ 20 रुपीज चार्ज किये जाते हैं account open करने के लिए description box में given link पर click करें और जल्दी से अपना account open करें आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं नए वीडियो में नए updates के साथ